नमस्कार दोस्तों, UniExams PCS पोर्टल पे तो आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की क्लास में हम अपने Geography जो सीरीज़ हमने स्टार्ट किया है आपके साथ, जिसमें कि हम प्रीवियस ईयर्स के जो भी क्वेश्चंस हैं हमारे जो गत वर्षों में पूछे गए हैं UPPCS के द्वारा, उसको हम डिस्कस कर रहे हैं और उसको एक तरीके से आपके साथ सॉल्व करें, क्योंकि ये क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये ये चीज़ मैं बार-बार कहता हूँ, ठीक है। तो इसको लगा के हमें हमेशा जाना चाहिए। प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन एक तरीके से की होते हैं हमारे जो पेपर के लिए। तो आइए आज के टॉपिक को देखते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज जो हम जिस टॉपिक से सवाल लगाएँगे वो है agriculture या कृषि से, ठीक। तो आइए अपने टॉपिक को शुरू करते हैं। तो agriculture की बात हम अगर करें तो India is an agricultural economy जैसा कि हम बोलते हैं, ठीक है। और ये हमारा जो अगर बात करें रू-, इंडियन रूरल इकोनॉमी की, तो उसको बैकबोन भी हम कह सकते हैं। और इंडिया में लगभग 49% जो लोग हैं वो एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं, ठीक। और अगर हम बात करें तो agriculture क्या है, एक प्राइमरी एक्टिविटी माना जाता है, फाइन। ये क्या है, प्राइमरी एक्टिविटी माना जाता है। और indian agriculture की बात करें तो इंडिया में सबसिस्टेंस टाइप ऑफ agriculture को फॉलो किया जाता है, जिसमें कि जो ज़्यादातर जो प्रोडक्शन होता है, ठीक, अगर जो किसान है वो एक तरीके से जो भी प्रोड्यूस करता है वो अपने लिए, अपने फैमिली के लिए, मतलब ज़्यादातर जो मैक्सिमम जो, जो उसका जो आउटपुट होता है वो यूज़ कर लेता है, और उसके बाद कुछ अगर सरप्लस कुछ थोड़े बहुत बचते हैं तो वो उसको मार्केट में बेचता है, ठीक है। तो इसको हम सबसिस्टेंस टाइप ऑफ agriculture बोलते हैं, जो कि इंडिया में हम फॉलो करते हैं, फाइन। और इंडिया में मेनली फूड क्रॉप्स को ज़्यादा महत्व दिए जाते हैं, ठीक। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स थे indian agriculture के बारे में। और अगर हम बात करें agriculture सेक्टर की बात करें तो इट हैज़ ग्रोन, अगर हम एवरेज जो एनुअल रेट है, ठीक, 4.6% पिछले जैसे लास्ट 6 इयर्स में जो ग्रोथ रेट देखने को मिला हमें 4.6%। लेकिन 2000 अगर हम 20-21 की बात करें तो ग्रोथ रेट थोड़ा कम हुआ, कितना था 3.3%, ठीक। और वहीं 2021-22 में जाके और ज़्यादा डिक्लाइन हो गया और वो 3% पे पहुंच गया according to our economic survey के हिसाब से अगर हम बात करें, ठीक। और कोविड के दौरान जैसा कि हम सबने देखा कि agriculture क्या था, एक तरीके से it was a silver lining for our economy, ठीक। agriculture ही एक ऐसा सेक्टर था जिसने एक तरीके से इंडिया को सपोर्ट किए रखा था, फाइन। तो इंडिया की अगर बात करें, it, it has also emerged as net exporter. अब इंडिया जो है नेट एक्सपोर्टर ऑफ एग्रीकल्चरल एक्ट, जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स है, बन चुका है, ठीक। इंडिया मतलब अगर ओवरऑल नेट अगर हम निकालें तो ये अगर जो agriculture प्रोडक्ट्स को बाहर भेजता है, एक्सपोर्ट करता है, फाइन।
तो ये भी क्या है, इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है हमारा। और इसके कारण किस वजह से ये पॉसिबल हुआ, तो बहुत सारे जो है फैक्टर्स मिलके इंडिया जो है एक तरीके से agriculture में अच्छा कर रहा है। पहला क्या है, प्रमोशन ऑफ जो फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो ग्राउंड लेवल पे एक तरीके से काम करते हैं अलग-अलग जगहों पे, ठीक। साथ ही साथ क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन, ठीक है, अकॉर्डिंग टू द क्लाइमेट की वजह से, ठीक। सपोर्ट प्रोवाइडेड फॉर मैकेनाइजेशन और टेक्नोलॉजी में जो सुधार हो रहे हैं उनकी वजह से, और agriculture इंफ्रास्ट्रक्चर फंड, ठीक। तो ये बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से इंडिया जो है अच्छा परफॉर्म कर रहा है, फाइन। और इसमें जो बहुत सारे जो है चैलेंजेस भी मौजूद हैं agriculture सेक्टर की अगर बात करें तो जैसे क्लाइमेट चेंज, क्योंकि indian agriculture जो है रेनफॉल डिपेंडेंट है, मानसून पे वो पूरी तरीके से डिपेंडेंट होता है, ठीक। अगर बारिश नहीं होती तो जो है किसानों को काफ़ी ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है, फाइन, काफ़ी ख़राब सिचुएशंस हो जाती है। उसके साथ साथ फ्रेगमेंटेड लैंड होल्डिंग्स, मतलब जो किसान के पास जो लैंड होल्डिंग्स है वो काफ़ी एक तरीके से छोटे लैंड्स हैं, अवेलेबल हैं, ठीक। तो इसकी वजह से दिक्कत आती, दिक्कतें आती। यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है टेक्नोलॉजी या जो मैकेनाइजेशन बहुत ज़्यादा नहीं हो पाता छोटे लैंड एरियाज अगर होते हैं तो, ठीक है। उसके अलावा जो प्रोडक्टिविटी की बात करें तो वो भी जो यील्ड होता है पर हेक्टेयर की यील्ड की बात करें तो वो भी हमें कम देखने को मिलती है, ठीक। तो अगर हम ओवरऑल जो अगर हम बात करें, अगर जीडीपी की बात करें, इसके जीडीपी में कितना कंट्रीब्यूट करता है, तो अगर हम जीडीपी की बात करें agriculture और एलाइड सेक्टर की, तो ये अगर 2020-21, 2020-21 के आंकड़े की बात करें तो कितना था, 20.2%, ठीक है, 20.2%। वहीं बट 2021-22 में, 2021-22 में ये घट गया और घट के कितना हो गया, लगभग 18.8% तक जो है गिर के आया। और अगर हम बात करें 20.2% जो है लगभग, वैसे इसके पहले जो agriculture था लगभग 16 टू 17% के बीच में हमारा लाई करता था, बट 17 सालों के बाद जो 20% का जो एक तरीके से टारगेट है indian agriculture ने, वो एक तरीके से टच किया, फाइन। तो ये भी एक सिग्निफिकेंट चीज हमें देखने को मिली। बट उसके बाद क्या है, इसमें थोड़ी सी गिरावट देखने को आई, इसका जो जीडीपी में कंट्रीब्यूशन है of agriculture and allied sectors, ठीक। तो अगर हम ओवरऑल agriculture सेक्टर की बात करें कि जो indian agriculture के जो मेन फीचर्स हो सकते हैं, ठीक है, तो क्या है इंडिया में सबसिस्टेंस, सबसिस्टेंस agriculture को फॉलो किया जाता है, टाइप ऑफ agriculture, ठीक है। उसके साथ साथ क्या है, मानसून डिपेंडेंट है, ओके, मानसून डिपेंडेंट हो गया, फाइन। और क्या है, मेनली जो है फूड क्रॉप्स पे ज्यादा ध्यान दिया जाता है, ठीक है, predominance of food crops, predominance of food crops हमें देखने को मिलता है, ठीक है। वेमेन का भी लार्ज जो है, अ, पॉपुलेशन हम देखते हैं कि agriculture में देखने को हमें मिलता है, ठीक है, लार्ज पार्टिसिपेशन ऑफ वेमेन जो है लेबर, ठीक। साथ ही साथ हमें अगर हम मैकेनाइजेशन या टेक्नोलॉजी की बात करें तो यहाँ पे लो लेवल ऑफ मैकेनाइजेशन देखने को मिलता है, ठीक, low level of mechanisation, okay. तो ये एक तरीके से क्या है, मेजर मेजर जो भी, अ, indian agriculture के क्या है फैक्टर्स या फीचर्स हम कह सकते हैं, फाइन। इसके अलावा और भी हम कह सकते हैं, जैसे हम इसको रूरल इकोनॉमी, इंडियन जो रूरल इकोनॉमी है उसका बैकबोन भी बता सकते हैं, ठीक है, that is backbone of rural, rural economy का क्या है बैकबोन भी हम इसको बोल सकते हैं, फाइन। साथ ही साथ फूड सिक्योरिटी के लिए भी ये सेक्टर जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर हम इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में बात करें, क्योंकि 49% जो पॉपुलेशन है, इंडियन पॉपुलेशन है, they are involve in agriculture, agricultural activities, fine. और agriculture और एलाइड सेक्टर्स दोनों का ये जो आप जीडीपी में देख सकते हैं ये दिया हुआ कंट्रीब्यूशन के बारे में हम बात करें। एलाइड सेक्टर्स में आपके जो agriculture से जुड़े, जैसे पोल्ट्री हो गया, डेयरी फार्मिंग हो गया, ये सारी एक्टिविटीज इसके अंडर आ जाएगा अलाइड एक्टिविटीज के, ठीक है। तो आइए अब अपने सीधे क्वेश्चंस पे चलते हैं और उनको देखते हैं, फाइन। तो आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है, जैसा कि आप देख सकते हैं मैच द फॉलोइंग टाइप है। एक साइड आपको पर्सन के नाम दे रखे हैं, वहीं दूसरे साइड कि किस फील्ड से या किस चीज से वो रिलेटेड है या कंसर्न है, फाइन। पहला हमारा एम एस स्वामीनाथन, इनके नाम के बारे में हमने काफी ज्यादा सुना है, आप सभी ने सुना होगा कि ये किससे जुड़े थे, ग्रीन रेवोल्यूशन, ठीक। इंडिया में ये ग्रीन रेवोल्यूशन के एक तरीके से जनक या फादर माने जाते हैं, फाइन। तो ए का हमारा हो जाएगा 3। अगर हम अपने ऑप्शंस की तरफ देखें, ए का 3 हमें सिर्फ एक ही ऑप्शन में यहाँ पे देखने को मिल रहा है, मतलब हमें एक ही जो है स्टेटमेंट से अपने आंसर मिल चुका है, फाइन। तो सी हमारा हो जाएगा आंसर, फाइन, सी उत्तर हमारा हो जाएगा। तो अगर हम एल के झा की बात करें तो ये किससे जुड़े हुए थे, इकोनॉमिक एंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म से, ठीक है। और वहीं अगर वर्गीज कुरियन की बात करें तो ये मिल्क प्रोडक्शन से, जैसा कि हम सब जानते हैं, ओके।
और अगर हम मोरारजी देसाई के बारे में बात करें तो ये सोशल कंट्रोल ऑन बैंक्स इनसे कंसर्न थे, इनसे संबंधित थे, ठीक। तो हमारा उत्तर हो जाएगा सी। फाइन। ऑप्शन वैसे आपको दिख नहीं रहे होंगे, मैं लिख देता हूं यहाँ पे कि हमारा हो जाएगा थ्री फोर टू वन, ठीक। यहाँ पे A B C D, this will be our answer. वैसे आप यहाँ से भी जो है देख सकते हैं। फाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन भी हमारा ठीक उसी पैटर्न पे क्वेश्चन पूछा गया है, जिसमें कि हमें पहला क्या है, गोल्डन रेवोल्यूशन के बारे में दिया है, ठीक। बहुत सारे इंडिया में रेवोल्यूशंस आए, अलग-अलग कलर से सिंबलाइज करता है, ठीक है, हम देखने को मिल, देखने को हमें मिलता है। तो हम गोल्डन रेवोल्यूशन की अगर बात करें तो गोल्डन रेवोल्यूशन हमारा है हॉर्टिकल्चर एंड हनी से जुड़ा हुआ, या फ्रूट्स भी हम यहाँ पे कह सकते हैं, ठीक। तो ये हो गया हमारा गोल्डन रेवोल्यूशन। वहीं अगर ग्रे रेवोल्यूशन की बात करें तो ये फर्टिलाइजर या खाद से जुड़ा हुआ है, ठीक है, उर्वरक जिसको हम बोलते हैं। तो ए का हमारा टू अगर हम देखें तो चूंकि पहले में हमें नहीं मिल रहा तो हम इसको कैंसिल आउट कर देंगे, ये भी नहीं मिल रहा तो ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। तो दो ऑप्शंस मिल रहे हैं और B grey revolution, A four A B हमारा चौथा है, ठीक। तो सिर्फ एक ही ऑप्शन में हमें ऐसा देखने को मिल रहा है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा और ये इसको हम एलिमिनेट कर देंगे। फाइन। तो अगर हम येलो रेवोल्यूशन की बात करें तो ये ऑयल सीड से जुड़ा हुआ है, और वहीं जो ब्लैक रेवोल्यूशन है ये पेट्रोलियम प्रोडक्ट से डील करता है, ठीक। तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आइए आगे देखते हैं। तो ये टेबल आप देख सकते हैं, बहुत सारे जो इंडिया में रेवोल्यूशंस आए किस किस चीज से जुड़े हुए हैं वो, ठीक है, किससे संबंधित है आपको दे दिया गया। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सक-, ले सकते हैं और देख सकते हैं, ठीक। जैसे कि ब्लैक रेवोल्यूशन के बारे में हमने पहले ही देख लिया कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट से डील करता है, ठीक है। ब्राउन रेवोल्यूशन की बात करें तो लेदर और कोकोआ से डील करता है। वहीं अगर हम ग्रे रेवोल्यूशन भी हमने देख चुका है। पिंक रेवोल्यूशन बात करें तो अनियन एंड प्रॉन्स से, ठीक। रेड रेवोल्यूशन मीट, टोमेटो और जो कि टोमेटो प्रोडक्ट्स से डील करता है, ठीक है। इसी तरीके से और भी जो है आपको रेवोल्यूशंस के बारे में दिए गए हैं, फाइन। जैसे सिल्वर रेवोल्यूशन हो गया एग प्रोडक्शन से, ठीक। राउंड रेवोल्यूशन हम जानते हैं पोटैटो से जुड़ा हुआ है हमारा। तो ये different types of revolutions in India के बारे में आपको बताया गया है। क्वेश्चंस जो है यहाँ से भी पूछे जाते हैं मैच द फॉलोइंग टाइप में, ओके। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। With reference to western Uttar Pradesh, ठीक है, western Uttar Pradesh, which of the following statements जो है इज या आर करेक्ट, कौन सा करेक्ट है, ठीक। अगर हम स्टेटमेंट्स को देखते हैं कि कहता है कि हमारा वेस्टर्न यूपी जो रीजन है is much more developed compare to eastern region या अदर रीजन, ठीक है। मतलब हमारा जो वेस्टर्न रीजन है उत्तर प्रदेश का वो ज्यादा डेवलप्ड है कंपेयर टू अदर रीजन्स। ये स्टेटमेंट अगर हम देखें तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है ये, ठीक है।
ये स्टेटमेंट हमारे, हमारा क्या है, बिल्कुल सही रीजन, सही क्या है उत्तर है। दूसरा देखें कि the region has witnessed green revolution, कि वहाँ पे क्या है ग्रीन रेवोल्यूशन देखने को मिला, ये भी हमारा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ठीक है। इनफैक्ट ये कारण भी हो जाता है पहले स्टेटमेंट का कि ग्रीन रेवोल्यूशन के कारण ही वहाँ पे जो वेस्टर्न यूपी जो एरिया है वहाँ पे काफ़ी एक तरीके से वो ज़्यादा डेवलप्ड है कंपेयर टू ईस्टर्न या अदर रीजन्स के बारे में हम बात करें तो। उत्तर जो हमारा हो जाएगा यहाँ पे B, that is both one and two will be our answer. आगे देखते हैं, अगला है हमारा मैच द फॉलोइंग टाइप। इधर प्लांट डिजीज के बारे में यहाँ से भी हमारे सवाल बनते हैं, ठीक है। इधर फैक्टर, किस फैक्टर की वजह से पर्टिकुलर डिजीज अकर होता है। जैसे साइट्रस कैंकर की बात करें तो ये बैक्टीरिया की वजह से होता है या जीवाणु की वजह से हमें देखने को मिलता है। और वहीं रेड रॉट ऑफ डिजीज जो कि गन्ने में देखा जाता है, शुगर केन के प्लांट में देखा जाता है, तो ये किसकी वजह से होता है, ये फंगस की वजह से होता है। तो ए बी का हमारा फोर हो जाएगा, फाइन। ए का हमारा क्या है थ्री, ए ऑप्शन हमारा एलिमिनेट हो जाएगा, ओके। बाकी के ऑप्शंस भी हमारे एलिमिनेट हो जाएँगे क्योंकि ए का थ्री सिर्फ एक ही ऑप्शन में हमें मिलता है, दैट इज सी। तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक। काफी आसानी से हम इसको एलिमिनेट कर सकते थे अगर एक या दो हमें पता है तो, फाइन। और कृष्णकांत डिजीज ऑफ पोटैटो की बात करें, ये आलू में अक्सर देखने को मिलता है। ये this is because of deficiency of oxygen की कमी की वजह से ये पर्टिकुलर डिजीज होता है, ठीक है। और वहीं साहू डिजीज की बात करें वीट, गेहूँ में, ठीक, तो ये किस वजह से होता है, ये इंसेक्ट की वजह से होता है, ठीक, या कीट की वजह से हमें देखने को मिलता है ये बीमारी, ठीक है। आइए आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि which of the following statement not is not correct, कौन सा जो है इनकरेक्ट है, इस पे खास ध्यान देना है इन जो टर्म्स पे, ठीक। तो पहला हमारा है कि black soil is locally called regur soil, ठीक है, बिल्कुल सही बात है ये हमारा, ठीक, करेक्ट है हमारा। दूसरा है कि according to Krebs the regur soil is essentially a mature soil, ये भी हमारा बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है, क्योंकि ब्लैक सॉइल या रेगुर सॉइल, जिसको कि हम ब्लैक सॉइल के नाम से जानते हैं या कॉटन सॉइल भी बोलते हैं, ये क्या है, मैच्योर सॉइल है। तीसरा क्या कि black soils are highly retentive to moisture, ये भी हमारा करेक्ट स्टेटमेंट है, क्योंकि ये जो पर्टिकुलर टाइप ऑफ सॉइल है ये मॉइस्चर को काफी समय तक रिटेन करके रख सकता है, और यही कारण है कि इसको इरिगेशन के लिए बहुत ही, मतलब एक तरीके से कह सकते हैं कि little irrigation, it requires little irrigation for cultivation of crops, ठीक है, या प्लांट।
तो ये भी हमारा करेक्ट है। तो चूंकि ऊपर के तीनों करेक्ट हैं, बचा एक लास्ट, तो ये इनकरेक्ट तो होगा ही, फाइन। बट इसको देख लेते हैं क्या कहता है स्टेटमेंट में। Black soil is found in Himalayan region, ठीक, ये हमारा इनकरेक्ट है। ये ज़्यादातर जो ब्लैक सॉइल की अगर बात करें तो जो हमारा डेक्कन प्लेट्यू है उन एरियाज में देखने को मिलता है, खासकर से जो महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, ठीक है, वहां पे उन एरियाज में, उन स्टेट्स में ये पर्टिकुलर सॉइल मिलता है। अगर रही बात हिमालयन रीजन की तो वहां पे हम जानते हैं कि पॉडजॉल टाइप ऑफ सॉइल देखने को मिलते हैं। क्या कहते हैं इसको? पॉडजॉलिक सॉइल, ठीक, ये पर्टिकुलर टाइप ऑफ सॉइल हमें वहां पे मिलता है, फाइन। तो हमारा आंसर जो हो जाएगा इसका डी ऑप्शन हो जाएगा। ओके, आइए आगे देखते हैं। Which of the following is concerned with soil? Edaphic, climatic, biotic, topography. इनमें से कौन सा टर्म जो है सॉइल से जुड़ा हुआ है, मतलब एक तरीके से कह सकते हैं मृदा से संबंधित है अगर हिंदी में बात करें तो इसका जो हमारा उत्तर हो जाएगा एडेफिक। एडेफिक जो है it is a term related to soil, ठीक, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Which of the following states is the largest producer of cardamom and pepper in India? इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की बात करें तो पहला ऑप्शन है तमिलनाडु, गोवा, केरला एंड महाराष्ट्र। अगर हम इसके आंसर की बात करें तो आंसर हमारा हो जाएगा Kerala. Kerala is the largest producer of cardamom and pepper, ठीक, इन इंडिया। तो केरला को हम जो है स्पाइस गार्डन ऑफ इंडिया के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, स्पाइस गार्डन ऑफ इंडिया इस नाम से भी हम इसको जानते हैं, ठीक। और या फिर हम इसको क्वीन ऑफ स्पाइसेस भी बोलते हैं केरला को, ठीक, क्वीन ऑफ स्पाइसेस, क्योंकि यहाँ पे जो है केरला स्पाइसेस या मसालों के लिए काफ़ी जाना, ज़्यादा जाना जाता है और यहाँ पे, यहाँ से जो है स्पाइसेस बाहर अदर कंट्रीज में भी एक्सपोर्ट किए जाते हैं इंडिया के द्वारा, ठीक है। आइए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है consider the following statements about farm subsidies in India. Farm subsidies या agriculture, एग्रीकल्चरल सब्सिडीज के बारे में आपसे कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए, उसके बेसिस पे आपको करेक्ट आंसर तक पहुंचना है, ठीक है। पहला स्टेटमेंट हमारा क्या कहता है कि the input subsidies in India such as fertilizers fall under indirect farm subsidies, ठीक है, मतलब जो फर्टिलाइजर या उर्वरक पे जो सरकार जो सब्सिडी देती है या इंडिया में जो सब्सिडी प्रोवाइड किया जाता है वो इनडायरेक्ट सब्सिडी, फार्म सब्सिडी के अंदर आता है, मतलब अप्रत्यक्ष जो एक तरीके से सब्सिडी प-, प्र-, सरकार देती है उसके अंदर आता है। इस स्टेटमेंट की बात करें तो ये स्टेटमेंट हमारा बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक।
फर्टिलाइजर सब्सिडी जो है हमारा इनडायरेक्ट फार्म सब्सिडी के अंडर आता है, ठीक। इनडायरेक्ट अगर हम डायरेक्ट फार्म सब्सिडी के बारे में बात करें तो डायरेक्ट फार्म सब्सिडी क्या होता है? वो सब्सिडी या एक तरीके से जो हेल्प सरकार जो फार्मर्स को प्रोवाइड करती है, डायरेक्टली प्रोवाइड करती है। For example in the form of cash incentive के बारे में, जैसे आपने पीएम किसान के बारे में सुना होगा, ठीक, पीएम किसान हो गया, ठीक है, जिसमें जो है सरकार छह हजार रुपए सालाना जो है फार्मर्स को देगी, ठीक है। या हम पहल स्कीम के बारे में बात कर लें, जिसमें कि एलपीजी जो कनेक्शंस है वहां पे भी सब्सिडी प्रोवाइड की जा रही है। तो ये सभी क्या है, डायरेक्टली जो है जो बेनिफिशियरीज हैं उन तक पहुंचाया जा रहा है। तो ये एक तरीके से क्या हो जाएंगे हमारे, अगर हम पीएम किसान की बात करें, इसको छोड़ दें because this is related to LPG cylinder, तो पीएम किसान क्या है, एक तरीके से एग्जाम्पल है डायरेक्ट फार्म सब्सिडी का, और फर्टिलाइजर जो है हमारा इनडायरेक्ट फार्म सब्सिडी का, ठीक। आइए अगले स्टेटमेंट की ओर चलते हैं कि reduction in power and irrigation bills offer to farmers fall under direct farm subsidies, ठीक है। अगर हम सेकंड स्टेटमेंट की बात करें तो इरिगेशन और पावर बिल्स जो है हमारे इनडायरेक्ट फार्म सब्सिडी के तहत आते हैं, ना कि डायरेक्ट फार्म सब्सिडी, ठीक, बिकॉज यहाँ पे बहुत सारे पावर कंपनीज जो है वो इन्वॉल्व होती हैं। अगर हम डायग्राम के उससे समझाएं आपको, सपोज अगर, अगर मान लीजिए यहाँ पे ये क्या है, गवर्नमेंट है सपोज, ठीक, बीच में क्या है, फार्मर्स हो गए एक, फाइन। तो अगर आपको जो सब्सिडी है गवर्नमेंट से डायरेक्टली यहां तक फार्मर्स तक पहुंच रही है तो हम इसको डायरेक्ट फार्म सब्सिडी बोलेंगे, ठीक है, डायरेक्ट फार्म सब्सिडी। अगर वही कहीं बीच में मान लीजिए कोई कंपनी इन्वॉल्व है, ठीक है, कंपनी कोई इन्वॉल्व है और गवर्नमेंट क्या है, कंपनीज को सब्सिडी प्रोवाइड कर रही है, ओके, और ये कंपनीज जो हैं फार्मर्स तक जो आगे फिर कोई product, for example fertiliser, fertiliser के केस में क्या होता है, सरकार जो है जो फर्टिलाइजर कंपनीज हैं उनको सब्सिडी प्रोवाइड करती है और वो फर्टिलाइजर कंपनीज फर्टिलाइजर प्रोड्यूस करती हैं और फिर आगे जो है फार्मर्स को एक तरीके से बेचते हैं, फाइन। तो ये हमारा इनडायरेक्ट फार्म सब्सिडी हो जाएगा, ठीक है, इनडायरेक्ट फार्म सब्सिडी। तो आई होप जो कंसेप्ट है आपका डायरेक्ट और इनडायरेक्ट का वो क्लियर हो गया होगा, फाइन। आइए क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा। तीसरा स्टेटमेंट है कि the agricultural provisions of WTO though allow direct farm subsidies but prohibit indirect farm subsidies, ठीक। अगर इसकी बात करें तो डब्ल्यूटीओ की अगर बात करें, जो डब्ल्यूटीओ में ट्रेड रिलेटेड जो रूल्स हैं, ठीक है, उसके तहत डब्ल्यूटीओ दोनों टाइप के फार्म सब्सिडीज को एक तरीके से प्रोहिबिट करती है, ठीक है, बट सर्टेन एक्सेप्शंस हैं, एक लिमिट तक ये पॉसिबल हो सकता है, ठीक, बट ये उसमें उस केस में क्या है, नॉर्मली अगर हम बात करें तो दोनों जो इनडायरेक्ट और डायरेक्ट हैं दोनों को W T, W T O जो है प्रोहिबिट करती है। तो ये हमारा इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा यहाँ पे। ओके, तो अगले की बात करें चौथे की, तो all subsidies provided by government in India fall under indirect subsidies. ठीक है, इंडिया में कहने का मतलब ये है कि इंडिया में जितने भी जो है गवर्नमेंट सब्सिडी प्रोवाइड करती है फार्मर्स को, वो क्या है, इनडायरेक्ट टाइप ऑफ सब्सिडी के कैटेगरी में आते हैं। ये हमारा इनकरेक्ट हो जाता है। ठीक है, क्यों इनकरेक्ट हो जाता है इसके बारे में हम, हमने आपसे पहले ही बात किया और एक एग्जाम्पल भी आपको दिया कि पीएम किसान जो है डायरेक्ट फार्म सब्सिडी का एक क्या है, एक तरीके से एग्जाम्पल कह सकते हैं। ठीक है, और या फिर एक तरीके से जो लोन्स में सब्सिडी सरकार देती है उसको भी हम कह सकते हैं। ठीक है, फार्म लोन वेवर वो भी हमारा डायरेक्ट सब्सिडी में आ जाएगा। ठीक, तो ये भी हमारा इनकरेक्ट हो जाता है। तो यहाँ से सिर्फ एक ही स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है जो कि पहला है। ठीक, तो आंसर हमारा हो जाएगा one only, this will be our answer. आइए अगले सवाल की ओर चलते हैं। Which one of the following countries is the largest exporter of tea in the world? इसकी अगर बात करें तो यहाँ पे चाइना जो है वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, ओ, सॉरी एक्सपोर्टर है टी का, चाय का। ठीक, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। अगला क्या है कि which of the following soils of India has been formed due to weathering of basaltic lava. Basaltic lava की वजह से, इसके वेदरिंग की वजह से कौन से सॉइल का फॉर्मेशन इंडिया में हमें देखने को मिलता है? Alluvial soil, laterite soil, red soil, regur soil. ठीक, अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें तो हमारा जो आंसर हो जाएगा रेगुर सॉइल। इसका फॉर्मेशन जो है, जो एक तरीके से बसाल्टिक लावा है उसके वेदरिंग ड्यू टू द, अगर हम टाइम पीरियड की बात करें एक लंबे समय तक वेदरिंग की वजह से इस सॉइल का फॉर्मेशन हुआ है। और ये कहाँ पे देखने को मिलता है? ये डेक्कन जो प्लेट्यू, डेक्कन लावा प्लेट्यू, उस जगह पे, उस एरिया में जो स्टेट्स हैं, जैसा कि हमने आपको बताया कि महाराष्ट्र हो गया हमारा, ठीक है, कर्नाटका हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, तेलंगाना हो गया, तो ये सभी स्टेट्स जो है डेक्कन जो प्लेट्यू एरिया है वहाँ पे एक तरीके से लाई करते हैं। ठीक, तो यहाँ पे देखने को मिलता है। और ब्लैक सॉइल को हम एक और नाम से जानते हैं, जिसको हम, सॉरी, रेगुर सॉइल को ही हम ब्लैक सॉइल कहते हैं। ठीक है, या हम इसको कॉटन सॉइल भी बोलते हैं, ब्लैक कॉटन या कॉटन सॉइल भी कह सकते हैं। ठीक है, तो बहुत सारे नामों से इस पर्टिकुलर टाइप ऑफ सॉइल को हम बोलते हैं। ठीक, और ये एक तरीके से इसकी बात करें तो यहाँ पे इसमें इस पर्टिकुलर टाइप ऑफ सॉइल में जो ह्यूमस कंटेंट होता है वो लो होता है, कम देखने को मिलता है। इसके साथ साथ जो नाइट्रोजन और फास्फोरस की मात्रा है वो भी हमें यहाँ पे कम देखने को मिलती है। फाइन। <laughs> <coughs> सॉरी, ठीक है, तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन डी। आइए अगले सवाल की ओर चलते हैं कि which state, which Indian state has the highest area under sugar cane cultivation. ठीक, यहाँ पे शुगर केन कल्टीवेशन के बारे में पूछा है कि कौन सा स्टेट सबसे ज्यादा एरिया में जो है इसकी खेती करता है। तो इसका जो हमारा उत्तर हो जाएगा option B, that is state of Uttar Pradesh जो है has the highest area under sugar cane cultivation. ठीक, तो ये हमारा हो जाएगा आंसर हो जाएगा इसका। फाइन। और उत्तर प्रदेश के बाद कौन सा स्टेट आ जाएगा हमारा, एक तरीके से महाराष्ट्र हम कह सकते हैं। और प्रोडक्शन की बात करें तो सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन भी स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश ही करता है। ठीक है, उत्तर प्रदेश के बाद हमारा यूपी आ जाएगा प्रोडक्शन की अगर बात करें तो उसके बाद Maharashtra and after that Karnataka. तो ये हमारे क्या हो जाएंगे, ऑर्डर हो जाएगा। फाइन, आइए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला, जैसा कि आप मैप में देख सकते हैं, ये शुगर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स के बारे में दर्शाया गया है। फाइन, तो ये आप देख सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। In India more than half of the production of soybean comes from, मतलब इंडिया में हाफ ऑफ जो प्रोडक्शन है सोयाबीन का वो किस स्टेट से, किस राज्य से आता है? मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान। अगर हम इसकी बात करें तो जो हमारा उत्तर है वो है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहां पे more than half of the जो प्रोडक्शन है सोयाबीन का वो हमें मिलता है। ठीक है, तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एसर्शन और रीजनिंग टाइप क्वेश्चन हमसे पूछा जा रहा है। पहला क्या, एसर्शन में क्या कहता है कि black soils are suitable for cotton cultivation. बिल्कुल ठीक बात है यहाँ पे, क्योंकि हम इसको बोलते ही हैं, क्या बोलते हैं, कॉटन सॉइल के नाम से जानते हैं। और क्यों जानते हैं? इसी वजह से जानते हैं कि ये जो कॉटन के कल्टीवेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से फेवरेबल होता है। जो क्लाइमेटिक कंडीशंस चाहिए वो यहाँ पे देखने को इस पर्टिकुलर सॉइल में जो एक तरीके से जो चाहिए न्यूट्रिएंट्स चाहिए वो हमें मिलती हैं। ठीक है, रीजनिंग क्या कहता है कि they are rich in humus. अगर इस स्टेटमेंट की बात करें तो ये हमारा एक तरीके से इनकरेक्ट हो जाता है। ठीक है, क्योंकि ह्यूमस में वो एक तरीके से वीक होते हैं। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, A is true but R is false. तो ये option C will be our answer. ठीक है, आइए आगे चलते हैं। और अगर हम ब्लैक सॉइल की बात करें, इसकी खास बात क्या है कि इसको, जैसा कि पहले भी हमने बताया कि इरिगेशन के लिए इसको कम पा-, मात्रा में पानी की ज़रूरत होता है, इट रिक्वायर्स लेस इरिगेशन। और इसकी जो मॉइस्चर रिटेंशन है, कैपेसिटी है, वो काफ़ी ज़्यादा है, जिसके लिए कि ये सॉइल जाना जाता है। ठीक, और इसी वजह से इसको कम मात्रा में पानी की ज़रूरत होती है इरिगेशन के लिए। ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं। Which of the following is not a kharif crop? कौन सा इनमें से खरीफ क्रॉप नहीं है? कॉटन, ग्राउंडनट, मेज, मस्टर्ड। ठीक, खरीफ क्रॉप की बात करें तो ये समर्स में ग्रो किए जाते हैं। ठीक है, समर सीजन में। फाइन, तो इसमें से अगर हम मस्टर्ड की बात करें, सरसों की बात करें, तो ये खरीफ क्रॉप नहीं है। ये कौन सा क्रॉप है हमारा? राबी क्रॉप है, जो कि सर्दियों के मौसम में एक तरीके से कल्टीवेट किया जाता है। ठीक, अभी अगर हम बात करें इस सीजन की बात करें, अभी करंट हम टाइम पीरियड की बात करें, तो अभी जो है सरसों की एक तरीके से कटाई का सीजन है। ठीक है, हार्वेस्टिंग टाइम है इसका। फाइन, तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि which of the following states of India has the largest area under largest area under tobacco cultivation. ठीक, उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, गुजरात। तो अगर हम टोबैको कल्टीवेशन की बात करें तो सबसे ज्यादा जो एक तरीके से टोबैको टोबैको कल्टीवेशन किया जाता है एरिया वाइज वो है गुजरात में, स्टेट ऑफ गुजरात। तो ये हमारा जो है आंसर हो जाएगा। फाइन, अगर हम प्रोडक्शन की अगर बात करें, प्रोडक्शन की अगर बात करें तो प्रोडक्शन में भी गुजरात क्या है, सबसे आगे है। फाइन, गुजरात क्या है, सबसे आगे है। और गुजरात के बाद अगर हम बात करें तो हमारा आ जाता है आंध्र, आंध्र प्रदेश। ठीक है, गुजरात के बाद हमारा आंध्र प्रदेश और आंध्र प्रदेश के बाद स्टेट ऑफ एक तरीके से हम अगर बात करें तो हमारा क्या आ जाता है, यूपी। ठीक, तो अगले क्वेश्चन की ओर अगर हम बढ़े तो अगला क्वेश्चन हमारा क्या है कि which of the following crops are grown mainly in irrigated areas during Zaid season. ठीक है, जायद सीजन में कौन से क्रॉप जो है उगाए जाते हैं। ठीक है, in the irrigated areas during Zaid. Zaid की अगर सीजन की बात करें तो ये मार्च से एक तरीके से जून तक का जो टाइम पीरियड होता है वो हमारा एक तरीके से डिनोट करता है जायद पीरियड। ठीक है, जो कि एक तरीके से समर, सर्दियों, गर्मी और सर्दियों के बीच में आता है, देखने को हमें मिलता है एक तरीके से, जो काफ़ी कम टाइम पीरियड के लिए ये सीजन आता है। अगर आंसर की बात करें तो वो तो मूंग और उड़द है। मूंग और उड़द जो है हमारा जायद पीरियड में कल्टीवेट किए जाते हैं। ठीक, जबकि अरहर, अरहर और gram, rice and millets, maize and groundnut नहीं किए जाते। ठीक है, ये एक तरीके से खरीफ सीजन के क्रॉप्स हैं। फाइन, अगर हम बात करें तो अगला क्वेश्चन हमारा क्या है कि largest producer of sugar in India कौन सा स्टेट है। ठीक, बिहार, कर्नाटका, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश। तो यहाँ पे जो हमारा उत्तर हो जाएगा option C, that is Maharashtra जो है वापस से it re emerge emerged as the largest producer of sugar in India. ठीक है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। फाइन, और अगर इन वर्ल्ड लेवल पे अगर बात करें तो इंडिया, इंडिया जो है वो क्या है, लार्जेस्ट लार्जेस्ट प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर भी है, ठीक है, और साथ साथ क्या है, कंज्यूमर भी है इन द वर्ल्ड। अगर वर्ल्ड लेवल पे बात करें तो India is the largest producer as well as consumer of sugar, ठीक। और अगर हम एक्सपोर्ट के टर्म्स में देखें तो सेकंड लार्जेस्ट इंडिया की रैंकिंग है, ठीक है, second largest in terms of export, ठीक। अगर हम प्रोडक्शन की बात करें तो इंडिया ने एक तरीके से ब्राजील, जो कि पहले टॉप नंबर रैंक वन पे था, उसको पीछे छोड़ दिया है इन टर्म्स ऑफ प्रोडक्शन, और वो अब इंडिया जो है लार्जेस्ट प्रोड्यूसर बन चुका है। फाइन। तो अगला सवाल है कि which soil needs little irrigation as it retains moisture. इसके बारे में हम पहले ही दो से तीन बार बात कर चुके हैं, तो इसका जो हमारा सीधे से आंसर हो जाएगा दैट इज ब्लैक सॉइल, ठीक, इसको कम इरिगेशन चाहिए होता है, ठीक है, तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल क्या है कि who has written the history of Indian agriculture, ठीक, ये किताब किसने लिखी है, the history of Indian agriculture, M S Swaminathan, S Ayyappan, K B Thomas and M S Randhawa. अगर इसके उत्तर की बात करें तो option D M S Randhawa is the correct answer, ठीक है। ये agriculture से जुड़े हुए, agriculture रिसर्च से जुड़े हुए हैं, ग्रीन रेवोल्यूशन से भी ये इंडिविजुअल जो थे जुड़े हुए थे, ठीक है। हमारा उत्तर हो जाएगा एम एस रंधावा। अगला सवाल है कि हमारा the agro ecological regions of the country are कितने टाइप, कितने जो है नंबर ऑफ उसमें डिवाइडेड है इंडिया का जो एग्रीकल्चरल एक तरीके से देखें, ठीक है, जो एग्री, सॉरी, जो एग्रो इकोलॉजिकल रीजन्स है इंडिया के वो कितने डिविजन्स में बटे हुए हैं, ठीक, पंद्रह, सत्रह, अठारह, बीस। तो इसका जो उत्तर है ट्वेंटी, ठीक, ट्वेंटी डिविजन्स में agro ecological regions of India क्या है, विभाजित है। अकॉर्डिंग टू अगर हम बात करें तो जो national bureau of soil survey है उस, उसने इस पर्टिकुलर डिविजन्स को दिया है, ठीक, national bureau of soil survey हम कह सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, first agricultural university in the country वो set up in the year, किस साल में पहली जो एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी थी वो स्थापित की गई थी, उन्नीस सौ पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, ठीक। तो इसके आंसर की बात करें तो ऑप्शन बी नाइनटीन सिक्सटी में first agricultural university of India was set up, ठीक, जिसका एक तरीके से हम नाम की बात करें तो Govind Ballabh Pant agricultural and technology, एक तरीके से university of agriculture and technology, ठीक है, ठीक। और ये कहाँ पे है अगर इसकी बात करें तो पंतनगर उत्तराखंड, ठीक है, ये हमारा हो गया। ठीक है, टू बी स्पेसिफिक अगर बात करें तो सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर में इसको स्थापित किया गया था। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। फाइन। अगला क्वेश्चन है कि हमारा if safe storage is to be ensured, moisture content of food grains at the time of harvest should not be higher than, मतलब अगर हमें सुरक्षित तरीके से या सेफ स्टोरेज करना है जो हमारे एक तरीके से फूड ग्रेन्स हैं, तो उनमें मॉइस्चर की जो कंटेंट है वो कितना होना चाहिए, ठीक है, या एक तरीके से कह सकते हैं किससे ज्यादा नहीं, कितने परसेंटेज से ज्यादा नहीं होना चाहिए मॉइस्चर कंटेंट, चौदह परसेंट, सोलह परसेंट, अठारह परसेंट और बीस परसेंट। तो अगर हम इसकी बात करें तो moisture content at the time of harvest, फसल की कटाई के समय उसमें चौदह परसेंट से ज्यादा मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, ठीक है, चौदह परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो आंसर जो है हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा। ओके, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि which of the following green manure crops contains highest amount of nitrogen, कौन सा क्रॉप? ढैंचा, सनहेम्प, काउपी एंड ग्वार। ठीक, तो इसकी अगर हम बात करें तो काउपी जो है, ठीक है, it has the highest content of amount of content of nitrogen. ठीक, तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का। ठीक, तो आज के क्वेश्चंस हमारे यही खत्म होते हैं। कल हम फिर आपके साथ जो है अगले जो है इस सीरीज को और आगे बढ़ाएंगे और नए टॉपिक्स। अब अगर हम इंडियन, इंडियन Geography की बात करें तो हमारा एक टॉपिक बच रहा है, एक या दो टॉपिक हम कह सकते हैं, जो कि मिनरल्स, इंडियन, इंडिया में जो भी मिनरल्स पाए जाते हैं उनसे जुड़ा जो टॉपिक है वो बचा हुआ, और जो मिसलेनियस क्वेश्चंस जो पूछे जाते हैं वो, तो दो टॉपिक बचे हैं। फिर तब हमारा indian agriculture, sorry Indian Geography हमारा पूरा जो है टॉपिक खत्म हो जाएगा। फिर हम इसके बाद हम वर्ल्ड Geography पे जाएंगे और उनसे जुड़े जो भी सवाल पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर्स में उनको एक तरीके से हम लगाएंगे, देखेंगे। ठीक है, तब तक के लिए धन्यवाद।